हेलो एवरीवन, मैं हूं सुधा और आज मैं आपसे शेयर करूंगी चिकन की एक बहुत ही क्रीमी और बहुत ही लजीज रेसिपी। और ये रेसिपी को हम कहते हैं chicken makhani handi और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, एकदम रेस्टोरेंट जैसा बनाएंगे, इसके स्वाद में कोई कंपैरिजन नहीं होगा, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा इसका स्वाद मिलेगा। तो आप इस रेसिपी को पूरा ज़रूर देखिएगा। आशा करती हूँ कि आपको आज की ये रेसिपी पसंद आए।
अगर आज की रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन प्रेस करें और मेरे चैनल Sudha Kitchen Queen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए चलते हैं मेरे साथ किचन में।
Chicken makhani handi बनाने के लिए हमें यहाँ पे सूखे मसाले लगेंगे। सूखी लाल मिर्च, जीरा, धनिया, लौंग, इलायची और दालचीनी। तो ये हो गए हमारे बेसिक से सूखे मसाले, जिन्हें कि हमें हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेना है। ध्यान रहे कि आप इसके कलर को ज़्यादा चेंज ना करें, बस इन मसालों को हल्का सा गर्म कर लें कुछ इस तरह से। ये देखिए मसाले यहाँ पे अच्छी तरह से हल्का सा भुन चुके हैं। इन्हें हम एक प्लेट में निकाल देंगे और इनका ना हमें दरदरा पेस्ट रेडी कर लेना है। तो इस तरह से हम इनका दरदरा पाउडर रेडी करके और इन्हें इसमें इस जार में हम रख देते हैं और ढक्कन को लगा देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे ले लेंगे, मैं यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट ली हूँ, कुछ टुकड़े अदरक के और कुछ कलियाँ लहसुन की, मतलब एक बड़ी सी लहसुन थी उसको पूरा छील के ले लिए हैं। इन तीनों का ना हम एक साथ ही पेस्ट रेडी कर लेंगे, प्याज, अदरक और लहसुन का। इसके बाद यहाँ पे रख देंगे एक बर्तन जिसके अंदर हमें चिकन को बनाना है और इसमें हमें रिफाइंड ऑयल और बटर डालना है। तेल और बटर दोनों को मिक्स करके हम डाल रहे हैं और इन्हें पहले अच्छे से ना गर्म कर लेंगे। जैसे ही तेल और बटर अच्छे से गर्म हो जाएगा, इसके अंदर हम प्याज, अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। पेस्ट डालने के बाद से हमें इन्हें अच्छे से ऐसे मिक्स कर लेना है। मिक्स करके हम प्याज को हल्का सा पका लेंगे। ध्यान रहे कि प्याज का जो कलर है ना वो चेंज ना हो जाए। आप बस इसे मीडियम फ्लेम पे ना प्याज को अच्छे से पका लें ताकि इसका जो कच्चापन है ना वो हट जाए। तो यहाँ पे प्याज देखिए हमारा हल्का सा अच्छी तरह से पक चुका है। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे अच्छे से धुला हुआ एक केजी के करीब में चिकन। तो इसके अंदर हम इस तरह से चिकन डाल देते हैं। चिकन डालने के बाद से इन्हें हम पहले अच्छी तरह से मिला लेंगे और इन्हें हमें इसी पेस्ट के साथ ना अच्छी तरह से चिकन को भी हमें अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ पे अब गैस के फ्लेम को मीडियम टू हाई करके ना चिकन को अच्छी तरह से भून लें। तो पहले हम इन्हें अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद से ढक्कन को लगा देते हैं और चिकन को पहले अच्छे से भून लेते हैं।
ढक्कन को हटा लेंगे पाँच दस मिनट बाद और चलिए चिकन को मिला देते हैं। तो यहाँ पे चिकन ना बहुत ही ज़्यादा पानी छोड़ दिया है, ये देखिए। तो इन्हें इस तरह से पहले चला लेंगे। चलाने के बाद से हमें इसके अंदर डालनी है काली मिर्च का पाउडर, या फिर आप यहाँ पे जो सफ़ेद मिर्च होती है ना उसका भी पाउडर डाल सकते हैं, अगर वो हो तो बहुत ही अच्छी बात है। तो यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर और हमें एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और अपने स्वाद के अनुसार हम इसके अंदर नमक डालेंगे। नमक आप यहीं पे डाल दें एक ही बार में, फिर दोबारा नमक डालने की ज़रूरत नहीं होगी। तो यहाँ पे काली मिर्च और नमक डाल के, काली या सफ़ेद मिर्च जो भी आपके पास अवेलेबल हो, बस इन्हें डाल के और नमक डाल के इन्हें हमें ऐसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद चिकन को थोड़ा टाइम और भून लेंगे। तो इन्हें ऐसे मिला के थोड़ा सा छोड़ देते हैं, अभी ढक्कन को नहीं लगाएंगे, ऐसे ही बस भून लेना है हमें हाई फ्लेम पे चिकन को। तो ये देखिए यहाँ पे जो चिकन है ना, ये नमक और काली मिर्च सारी चीज़ों के साथ अच्छे से भुन चुका है। अब बारी है इसमें मसाले डालने की। तो वो जो मसाला हम लोग स्टार्टिंग में ही पीस के रेडी किए थे वो मसाले हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हम ये मसाले इसके अंदर ऐड कर दिए हैं। इसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे ये अच्छे से फेंटी हुई एक छोटी कटोरी के करीब में दही है। तो यहाँ पे पूरा एक कटोरी हम दही डाले हैं। मसाले और दही दोनों को डाल के ना हमें इन्हें अच्छे से मिला लेना है। तो यहाँ पे आप इस तरह से पहले इन्हें अच्छे से मिक्स कर ले। मसाले और दही के साथ भी हमें चिकन को पहले अच्छे से पका लेना है। अगर आपके मसाले ज़्यादा हैं, जैसे मेरे भी मसाले थोड़े से ज़्यादा हो गए थे जिन्हें मैंने भून के रखा था, तो इसलिए मैं उन्हें थोड़ा रख देती हूँ। जब मैं आलू की कोई सूखी सब्ज़ी या फिर कुछ भी बनाऊँगी तो उसके अंदर मैं ऐड कर लूँगी। तो यहाँ पे दही और मसालों के साथ हम इन्हें ढक के मीडियम फ्लेम पे चिकन को अच्छी तरह से कुक कर लेंगे और मसालों को भी कुक कर लेंगे। तो आप ये दस मिनट के अंदर में आप इन्हें बीच बीच में इस तरह चलाते रहें। आप देखेंगे कि मसालों में से तेल अलग होना शुरू हो चुका है, यानी कि मसाले यहाँ पे हमारे पक चुके हैं। तो दही और वो भुने हुए मसालों के साथ हमें चिकन को अच्छे से पका लेना है। इसके बाद अब हम डाल देंगे इसके अंदर काजू का पेस्ट। तो मैं यहाँ पे दस से बारह काजू ले ली थी और उनका मैं इस तरह से फाइन पेस्ट रेडी करके इसके अंदर ऐड कर देती हूँ। इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे Fresh Cream. मैं यहाँ पे अमूल Fresh Cream का इस्तेमाल की हूँ। आप चाहे तो जो घर की मलाई होती है ना दूध के ऊपर जमी हुई, आप उस मलाई को भी अच्छे से फेंट के इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे हमें काजू का पेस्ट और Fresh Cream डाल के फिर से इन्हें अच्छे से चला लेते हैं और चलाने के बाद से इन्हें हमें थोड़ा देर और अच्छे से कुक कर लेना है। आप दही और मसालों के साथ चिकन को अच्छी तरह से पूरा सेवेंटी परसेंट कुक कर लें। उसके बाद आप इसके अंदर काजू और Fresh Cream डालें। उसके बाद आप इसे प्रॉपर कुक करें पूरी अच्छी तरह से। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे ये देखिए मसालों में से तेल अलग होना शुरू हो चुका है। इन्हें अच्छे से चला देंगे। हम चिकन को ना थोड़ा टाइम के लिए और पकाएंगे। तो यहाँ पे चिकन थोड़ा सा और कुक होगा। तो चलिए मिलाने के बाद से फिर से ढक्कन को लगा देते हैं और फिर थोड़ी देर बाद हम ढक्कन को हटा लेंगे। और यहाँ पे ये देखिए अभी चिकन जो है ना अच्छे से पक चुका है। अभी हम इसके अंदर डाल देंगे कुछ हरी मिर्चें बीच से कटी हुई और यहाँ पे हम डाल देंगे फ्रेश धनिया पत्ता। तो बस यहाँ पे धनिया पत्ता और ये हरी मिर्चें डाल के इन्हें कर लेते हैं अच्छी तरह से मिक्स। और यहाँ पे ये हमारी बहुत ही ज़्यादा सुपर टेस्टी जो चिकन है ना ये बन के तैयार हो चुकी है। कितनी लजीज लग रही है ना, एकदम रेस्टोरेंट जैसी। तो आप भी इस रेसिपी को पूरा ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल Sudha Kitchen Queen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।